हेलो एवरीवन, आज है 31 जुलाई और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Ujjivan Small Finance Bank के बारे में। देखिए, तकरीबन 10% की बड़ी रफ्तार इसने दिखाई है आज, काफ़ी बड़ी तेज़ी देखने को मिली है। 48 रुपीज़ के आसपास Ujjivan Small Finance Bank का शेयर ट्रेड कर रहा है। बातचीत करेंगे कि वजह क्या है और लॉन्ग टर्म का यहाँ पर आउटलुक क्या हो सकता है। देखिए, वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो अभी अगर देखा जाए तो बैंकिंग सेक्टर में बहुत बड़ी तेज़ी देखने को मिल रही है और जो बैंक्स का परफॉर्मेंस लगातार अच्छा रहा है पिछले कुछ क्वार्टर्स में, उन बैंक में के शेयर्स में भी अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिली है। Ujjivan Small Finance Bank पिछले एक महीने में 28% की तेज़ी दिखा रहा है। नतीजे आए थे, अच्छे रिजल्ट थे, उसके बाद भी देखें तो अच्छी तेज़ी इसने पिकअप करी है। एक्चुअली में रिजल्ट्स इसके आए थे पिछले थर्सडे को आए थे, फ्राइडे को उतनी बड़ी तेज़ी नहीं आई थी, लेकिन आज बहुत बड़ी तेज़ी आ गई यहाँ पर। पिछले एक साल की अगर हम बात करेंगे तो एक साल में 135% का जंप दिखाया है, पैसा डबल से भी ज़्यादा बनाकर दिया है। अभी कुछ महीने, अभी कुछ महीने पहले 20 मार्च को, ठीक है, 23 रुपए का शेयर था, डबल हो गया वहां से 4 महीने के अंदर। तो बहुत बड़ी रफ्तार कह सकते हो कि इसने दिखाई है और काफ़ी अच्छी तेज़ी कहेंगे हम यहाँ पर। देखिए, Ujjivan Small Finance Bank के आज वॉल्यूम देखोगे तो 3 करोड़ 85 लाख से भी ज़्यादा के देखने को मिल रहे हैं। और अभी तो भैया जब मार्केट क्लोज होगा तो मुझे लगता है कि पाँच, साढ़े पाँच या छः करोड़ तक के वॉल्यूम्स आपको यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। हालांकि हो सकता है कि जब मार्केट क्लोज हो तो ये जो तकरीबन 10% की तेज़ी है वो शायद 7-8% की देखने को मिले, लेकिन लॉन्ग टर्म का आउटलुक मुझे इसका ख़राब नहीं लगता है। और जहाँ तक बात करी जाए इस कंपनी को लेकर, तो इस कंपनी के नंबर्स होते वो अच्छे आए थे। यहाँ पर आप देखो इनके तो according to money control user 13% लोग कह रहे बेचो, जबकि 87% लोग कह रहे खरीदारी करो। कंपनी के जो रिजल्ट्स आए थे उसकी तरफ अगर हम चले तो आप खुद देख सकते हैं कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर जंप आया है इनके रेवेन्यू में। अभी लास्ट जून क्वार्टर में भी अगर आप देखो तो 1285 करोड़ के आसपास का इनका रेवेन्यू रहा और प्रॉफिट वाइज अगर आप देखोगे तो भी ज़्यादा है 324 करोड़। तो देखा जाए तो ये कुछ रीजंस है कि नंबर्स काफ़ी अच्छे हैं। इवन अगर इनके नेट एनपीए और ग्रोस एनपीए की बात करें तो वो भी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिखा रहे हैं। कंपनी की जो असेट्स क्वालिटी है, बैंक की जो असेट्स क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी है, ख़राब नहीं है। और जो तेज़ी की जो मुझे सबसे बड़ी वजह यहाँ पर लग रही है वो ये है कि सीधा सीधा कंपैरिजन है इसका उत्कर्ष, जो अभी हाल फिलहाल में जिसका आईपीओ आया है, उत्कर्ष स्मॉल फाइनेंस बैंक, 50 रुपए के भी ऊपर ये ट्रेड कर रहा है और आज यहाँ पर भी 48 लाख से भी ज़्यादा के वॉल्यूम्स देखने को मिले हैं। और उत्कर्ष स्मॉल फाइनेंस बैंक का जो पी रेशियो है वो तेरह, साढ़े तेरह के करीब का है, जबकि उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस अभी भी सात, साढ़े सात के पी के ऊपर ट्रेड कर रहा है। तो वैल्यूएशन के हिसाब से देखें तो भैया Ujjivan Small Finance Bank का वैल्यूएशन सस्ता है compare to Utkarsh small finance bank. और अगर हम नंबर्स भी देखें उत्कर्ष के तो यहाँ पर आप खुद देख सकते हो कि इनके रेवेन्यू जो है वो 600 से 700 करोड़ है, जबकि उज्जीवन के इससे डबल है। उत्कर्ष का जो नेट प्रॉफिट अगर आप देखोगे तो लास्ट क्वार्टर में 133 करोड़ था, उज्जीवन का इससे 2.5 गुना ज़्यादा है।
और पी रेशियो भी देखें तो उत्कर्ष का तकरीबन तकरीबन अभी तेरह के करीब चल रहा है, जबकि Ujjivan Small Finance Bank का जो पी रेशियो है वो सात के करीब का है। तो कह सकते हैं कि जहां उत्कर्ष का पी रेशियो साढ़े तेरह का है, वहां Ujjivan Small Finance Bank का सात का है, जबकि सेक्टर पी सोलह का है, अभी भी सस्ता है। तो यहाँ पर पोटेंशियल ज़्यादा है और यहाँ पर हंड्रेड परसेंट एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो। जहाँ तक बात करें शेयर होल्डिंग की, तो शेयर होल्डिंग में प्रमोटर के पास जो होल्डिंग है वो है seventy three point sixty seven percentage. अच्छी क्वांटिटी कहूँगा, एक भी शेयर गिरवी नहीं है, ये बहुत अच्छी बात है। म्यूचुअल फंड के पास 1.58 परसेंट की होल्डिंग है, डोमेस्टिक के पास 5.50 परसेंट की होल्डिंग है। अगर हम कंपेयर करेंगे पिछले क्वार्टर के मुकाबले तो 1.64 परसेंट की होल्डिंग म्यूचुअल फंड की थी, जो थोड़ी सी घटी है, 1.58 पर आए हैं। डोमेस्टिक की भी 6.71 परसेंट से घटकर आए हैं 5.50। लेकिन दूसरी ओर यहाँ पर एफ की बात करोगे तो डबल होल्डिंग हो चुकी है, 1.97 से बढ़कर 3.90 के करीब आ चुकी है। तो बहुत बड़ी क्वांटिटी कह सकते हैं कि इन्होंने खरीदी है। जितना म्यूचुअल फंड और डोमेस्टिक ने बेचा नहीं, उससे ज़्यादा एफ ने यहाँ पर खरीद लिया, ये आप कह सकते हो। रिटेल और अदर की मिलाकर बनती है 15.36 परसेंटेज, जिनमें से रिटेल इन्वेस्टर 8.54 परसेंट की होल्डिंग लेकर बैठे हैं, जो कि अच्छी खासी क्वांटिटी में कहूंगा। अदर पार्टीज के पास 6.82 परसेंट की क्वांटिटी देखने को मिल रही है। देखिए overall Ujjivan Small Finance Bank definitely एक अच्छा बैंक है और अगर आप चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो, जब ये शेयर आपको मिल रहा था तीस रुपये पर, चालीस रुपये पर, कई सारे मेरे वीडियोस भी थे कि भैया खरीदो इसको, इवन जब उससे नीचे भी था पच्चीस पे, बीस पे, तभी मैंने कहा था कि अच्छे खासे मौके हैं यहाँ पर और लॉन्ग टर्म का आउटलुक मुझे अच्छा लगता है, क्योंकि इनके नंबर्स में वो परफॉर्मेंस देखने को मिली है, इनके नंबर्स में वो इंप्रूवमेंट अगर हम देखें तो वो देखने को मिल रही है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर नंबर में इंप्रूवमेंट आया है, चाहे प्रॉफिट की बात करो, रेवेन्यू की बात करो, असेट्स क्वालिटी में इंप्रूवमेंट आई है और ये एक अच्छी बात है जिसके चलते लगता है कि हाँ लॉन्ग टर्म का फ्यूचर इसका अच्छा हो सकता है। लेकिन हाँ यही नंबर जो है वो आगे भी मेंटेन रहने चाहिए। तो अभी का तो आउटलुक पॉजिटिव लग रहा है, आने वाले कुछ क्वार्टर के नंबर भी देखने पड़ेंगे कि वो क्वार्टर ऑन क्वार्टर अपडेट दिखाते हैं कि नहीं, क्योंकि देखो ऐसा नहीं होता कि आज जो बोला वो हमेशा चल, वो चलता है, नंबर्स भी देखने पड़ते हैं कि भाई क्वार्टरली असर क्या पड़ रहा है, ठीक है। तो अभी का तो जो आउटलुक है वो पॉजिटिव है और सिंपल सी बात है, अभी इसके कंपैरिजन के लिए एक और बैंक है जैसे कि उत्कर्ष स्मॉल फाइनेंस बैंक, तो उसको अगर हम कंपेयर करते हैं उज्जीवन के साथ तो कहीं ना कहीं लगता है कि यार Ujjivan Small Finance Bank इतनी तेज़ी दिखाई है, इसने दो गुना हो चुका है पैसा, लेकिन फिर भी वैल्यूएशन के हिसाब से देखा जाए तो अभी भी उत्कर्ष से काफ़ी ज़्यादा सस्ते वैल्यूएशन के ऊपर ये अवेलेबल है। अगेन ये कोई बाइंग रिकमेंडेशन नहीं है, पहले ही बता दूं, लेकिन हाँ Ujjivan Small Finance Bank को लेकर मैं ये कहूँगा कि Buy on Dips की जो स्ट्रेटेजी है वो यहाँ पर अप्लाई करी जा सकती है। लॉन्ग टर्म का आउटलुक यहाँ पर रखा जा सकता है। एक साथ बहुत सारी क्वांटिटी में खरीदने की मेरी कतई सलाह यहाँ पर नहीं होगी, लेकिन जब जब यहाँ पर गिरावट आए धीरे धीरे ऐड करने के मौके बनेंगे। और शॉर्ट टर्म की बात नहीं करूँगा, लॉन्ग टर्म की ही मैं बात करूँगा। क्योंकि देखो इसने अगर आप देखो तो लगातार तेज़ी दिखाई है, तेईस मतलब तेईस से लेकर ये पचास तक जाने की कोशिश कर रहा है, तो याद रखेंगे कि बीच में ये थकेगा, और थक के हो सकता है कि 10 से 12 परसेंट का करेक्शन देखने को मिल जाए तब, और जब वो देखने को मिलेगा तब खरीदारी के दोबारा से मौके बनेंगे। और अगेन मैं कहूँगा अच्छा बैंक ज़रूर है, लेकिन थकेगा ज़रूर ये, और जब गिरावट आएगी तब मौके बन सकते हैं। Buy on Dips की जो स्ट्रेटजी है वो शायद यहाँ पर अप्लाई करी जा सकती है। तो ये तो रही Ujjivan Small Finance Bank की बात। और अगर आप चाहते हैं कि मैं उत्कर्ष स्मॉल फाइनेंस बैंक के ऊपर भी एक वीडियो बनाऊं, या फिर पंजाब नेशनल बैंक जो कि हाल फिलहाल में सिक्सटी टू रुपीज़ का है, और इनके भी नंबर्स अभी हाल फिलहाल में आए हैं, नंबर्स के बाद देखा जाए तो कोई बहुत बड़ा मोमेंटम इसने दिखाया नहीं है। और तो अगर आप चाहते हैं कि मैं इसके ऊपर भी बात करूं तो कमेंट में जिस किसी बैंक के ऊपर अगर आप चाहते हैं कि मैं वीडियो बनाऊं उसका नाम लिखिएगा। अगर ज़्यादा कमेंट आएगी तो डेफिनेटली उसके बारे में बात करी जाएगी। और ये चीज़ मैं कहूँ, मैं ये भी ऐड करना चाहूँगा कि अभी अगर आप देखोगे तो भैया निफ्टी बैंक जो है, इवन सेंसेक्स भी अगर आप देखोगे तो ऑल टाइम हाई के आसपास बैठा हुआ है। तो याद रहेंगे करेक्शन बीच बीच में आते रहेंगे, तो उससे पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। इंडियन मार्केट में मान के चलूँगा कि इसका जो लॉन्ग टर्म होगा वो बेहतर ही होने वाला है, ख़राब नहीं होने वाला है। तो नज़र रखिएगा और बाज़ार में डेफिनेटली और बाइंग के मौके बनेंगे, अपॉर्चुनिटी बनेगी। तो लालच में आकर बहुत सारी क्वांटिटी मत ऐड करना, धीरे धीरे ऐड करते रहिएगा यहाँ पर, क्योंकि बीच बीच में करेक्शन बनेंगे। क्योंकि जब हम इतनी बड़ी तेज़ी पे बैठे हैं तो थोड़े बहुत हल्के फुल्के करेक्शन आना लाजमी है और वो हेल्दी करेक्शन होंगे। तो वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर अगर आप पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Ujjivan Small Finance Bank के बारे में आप क्या सोचते हैं और आपके पोर्टफोलियो में कौन सा बैंक है, और अगर आप चाहते हैं कि मैं किसी के ऊपर बात करूं, किसी के ऊपर वीडियो बनाऊं, तो उसका नाम भी कमेंट में ज़रूर लिखेगा। Thank you.